आज की जो सबसे बड़ी खबर है वो यही है दुनिया भर में कि अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप पर जो है गोली चली है और आ, उनकी वो वो बिल्कुल ठीक हैं। संभवतः उनके कान के पास जो है आ, जो है कहीं पर कुछ जख्म हुआ है और ऐसा हो सकता है कि गोली छू के चली गई हो या फिर ये भी हो सकता है कि कुछ कांच के टुकड़े उड़े हों और वही जो है जख्मी कर दिया हो, लेकिन उनके चेहरे पर कुछ खून नज़र आया था कान के पास भी और उनके गाल पर भी जो है कुछ खून नज़र आया था। और जो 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 विजुअल्स हैं वो सोशल मीडिया पे उपलब्ध हैं, यूट्यूब पे उपलब्ध हैं, तमाम समाचार चैनल उसको जो है ब्रॉडकास्ट कर रहे हैं। आ, उसको आप देख ही सकते हैं, आप देख ही चुके होंगे अब तक, हो सकता है। तो डोनाल्ड ट्रंप जो हैं अमेरिकी राजनीति में एक अविवादित राजनेता के रूप में उभरे हैं। इनका जो है पहले का जो राष्ट्रपति कार्यकाल है 2016 से 2020 के बीच में, वो भी काफ़ी विवादित रहा और इस बात का दावा किया गया कि जो है रूसी हस्तक्षेप से जो है इनको जो है मदद मिली है और इस कारण से जो है ये राष्ट्रपति बन पाए हैं, नहीं तो इनका कोई दूर दूर तक राष्ट्रपति राष्ट्रपति बनने का कोई कोई चांस नहीं था। जो ये घटना हुई है, बहुत बड़ी घटना है। दुनिया भर के नेता और अमेरिका के भी जो नेता हैं दोनों पार्टियों के, वो बहुत तीखी आलोचना कर रहे हैं इस हिंसा की, इस हिंसा की कोशिश की। एक नेता की जान लेने की कोशिश करना जो है बहुत गंभीर अपराध है और और इसकी आलोचना हो रही है। तमाम स्तर पर जाँच इसकी होगी। मेरे ख्याल से अभी जो अमेरिकी कांग्रेस है उसने जो है सीक्रेट सर्विस के जो उच्च अधिकारी हैं उनको तलब किया है ताकि वो अपनी पूरी रिपोर्ट दे सके। इसके अलावा जो है तमाम सारी जो है बातचीत चल रही है और जो जानकारी हमको अभी तक मिल रही है वो यही है कि डोनाल्ड ट्रंप को जो है वो अस्पताल में भर्ती किया गया था, लेकिन अब वो जो है वो अस्पताल से उनकी जाँच के बाद उनको छोड़ दिया गया है। और जो ये राजनीतिक हिंसा है, इस पर बात करने का ज़्यादा अभी मौका है क्योंकि क्योंकि अभी तो ये जो घटना हुई है, ये कैसे हुई, क्यों हुई, इसके बारे में तो जाँच जब होगी और जाँच जब सार्वजनिक होगी तभी जो है इसके बारे में बात किया जा सकता है, है ना? आप अपने तरफ से जो है कोई अपने तरफ से जो है कोई मनमानी बात करें, ये कोई अच्छी बात नहीं है, ज़िम्मेदारी से बात करना चाहिए। लेकिन जो राजनीतिक हिंसा है इसको लेकर के जो है ज़रूर बात होनी चाहिए कि जो है तमाम सारा जो सोशल मीडिया है और तमाम सारा जो एक एक यूट्यूब है और और तमाम सारे ऐसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं जिनमें कई नेताओं को जो है वर्षों से जो है नफरत का निशाना बनाया जा रहा है।
कई नेताओं को। भारत में भी ऐसा हो रहा है, है ना? और इसलिए जो है कहीं न कहीं अब सरकारों को ये देखना होगा कि हाँ, आपके जो कंटेंट है उसमें जो है आप कोई एक निश्चित एजेंडे पे काम करते दिख रहे हैं क्या? या कोई आप किसी नेता को ख़ास तौर पर निशाना बना रहे हैं क्या? आपकी जो है बातें वो नीति और नियत पर होती हैं या जो है किसी व्यक्ति विशेष को जो है ताना मारना, टॉन्ट करना, किसी बार बार जो है आप लंबे समय से किसी को निशाना बनाना, किसी के खिलाफ नफ़रत को उभारना, इसको लेकर के कहीं न कहीं सरकारों को भी जो है सोशल मीडिया पर थोड़ा-सा एक एक कोई जाँच वगैरह बैठानी चाहिए और कुछ बीते जो अ, मेरे ख्याल से 2016 के बाद से जो है काफ़ी सोशल मीडिया पर जो है उभार आया है उफान आया है और काफ़ी बड़ी संख्या में लोग अब इसमें आने लगे हैं। तो इसलिए इस 2016 के बाद से जो है जितने भी यूट्यूबर्स हैं, जो राजनीतिक मुद्दों पर बात करते हैं, सामाजिक मुद्दों पर बात करते हैं, है ना? और किसी एक विचारधारा, किसी एक पार्टी, किसी एक एक नेता के खिलाफ अगर वो आग उगलते हैं, हमेशा जो है कोई ना कोई उकसाने वाली बात करते हैं और हमेशा जो है उनके खिलाफ नफ़रत पैदा करने की कोशिश करते हैं, तो वैसे लोगों पर जो है लगाम लगाने की ज़रूरत है। अ, ये ये जो है अ, ये ये जो है मतलब जनता के पक्ष में बात होनी चाहिए, लेकिन किसी अ, किसी नेता के बार-बार जीतने के बाद भी और चुनावी जो है सबको बराबर मौका मिला, उसके बाद भी अगर चुनाव कोई नेता जीत गया और बार-बार जीत रहा है, इसका मतलब ये नहीं है कि उसके खिलाफ नफ़रत पैदा करके आप उसको उसके खिलाफ जो है आप माहौल बनाएँगे, है ना? ये चीज़ को जो है थोड़ा-सा केंद्र सरकार को और जो संबंधित मंत्रालय है उनको जो है थोड़ा-सा जाँच में इनको लेना चाहिए। इसकी बहुत गंभीर मसला है क्योंकि नेता अपने आप में जो है कोई एक व्यक्ति नहीं होता है, नेता अपने साथ जो है कई नीतियों को लेकर चलता है। वो ने, कई नेता जो है वो एक प्रकार की नीति, एक प्रकार के गवर्नेंस सिस्टम इसका प्रतीक होता है। तो इसलिए किसी नेता जो बार-बार चुना जा रहा है, है ना, उसको जो है नफ़रत का निशाना बनाना और ये कहना कि उसको उसको जो है बार-बार मतलब उसके खिलाफ एक एक कॉन्स्टिट्यूएंसी डेवलप करना और ये जो है ऐसे जो भी सोशल मीडिया पर लोग हैं, इन पर जाँच बिठाई जानी चाहिए और इनको जो है थोड़ा चिन्हित किया जाना चाहिए, सार्वजनिक किया जाना चाहिए, इनको चेतावनी दिया जाना चाहिए कि आप जो कर रहे हैं इसके नतीजे गंभीर हो सकते हैं और अगर गंभीर होंगे नतीजे, है ना, या गंभीर होने का इंतजार ही क्यों किया जाए, है ना। इस बात को देखा जाना चाहिए कि जो है ये लोग किस एजेंडे के तहत ये काम कर रहे हैं, कौन इनके पीछे है, क्या इनकी मंशा है और उसके हिसाब से इन पर कार्रवाई होनी चाहिए, है ना। क्योंकि ये जो है बात अब हाथ से निकलती जा रही है, है ना। कहीं भी किसी भी देश में अस्थिरता पैदा करना या कहीं किसी भी समाज में जो है वो हिंसा पैदा करने के लिए जो है सोशल मीडिया नहीं है। सोशल मीडिया इसलिए है कि हम एक दूसरे के दुख तकलीफ जान सकें और एक दूसरे के हित में बात कर सकें।
ये बहुत ज़रूरी है कि अब जो है केंद्र सरकार जो है, केंद्र सरकार का मंत्रालय जो है इस बारे में जागे, अगर अभी तक सोया हुआ था तो। और एक बात तो ये हो गई, दूसरी बात ये है कि अमेरिका और बाकी पश्चिमी देशों को मैं यही कहना चाहता हूँ कि अपने यहाँ जो है आप दुनिया भर के जो हिंसक लोग हैं अपने यहाँ आप रखे हुए हैं और आप समझते हैं कि आप उन हिंसक लोगों को सड़कों पर दिखा करके जो है कहीं पर जो है कहीं दूसरे देश में आप अशांति, अस्थिरता आप पनपा देंगे, है ना? और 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 दूसरे देश में विघटन करने की कोशिश जो आप करते हैं, है ना? इस पर थोड़ा लगाम लगाइए क्योंकि कहीं ना कहीं जो है ये जो विघटनकारी तत्वों को दुनिया भर से इकट्ठा करके अपने देशों में रखा हुआ है आपने, ये इनकी संख्या बहुत तेज़ी से बढ़ रही है और और ये आपको नुकसान पहुंचाएँगे। एक बार अगर आपने इसको स्वीकार कर लिया, है ना, किसी भी दूसरे नेता को जो है, दूसरे देश के नेता को जो है सार्वजनिक रूप से जो है जेल के पीछे दिखाया जा रहा है तस्वीरों में और उसको फांसी पर चढ़ चढ़ता दिखाया जा रहा है, उसके हाथ बंधे हुए हैं ऐसा दिखाया जा रहा है, है ना? और आप कहते हैं कि ये फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, है ना? तो ये फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन आप कह रहे हैं तो फिर ये एक नॉर्मल बनता जाएगा, है ना? फिर फिर वो नेता जो दूसरे देश में है वो तो आलोचना करेगा, आपको आपको समझाने की कोशिश करेगा, वो कहेगा कि भाई ठीक है आप गलत कर रहे हैं, है ना? राजनीतिक रिश्ते में कुछ तनाव हो जाएगा, ठीक है, लेकिन ये जो है कहीं ना कहीं आपके यहाँ का पॉलिटिकल कल्चर जो है वो खराब कर देगा, है ना? तो इसलिए जो है दुनिया भर के जो विघटनकारी और दुनिया भर के जो अलगाववादी टाइप के जो लोग हैं अपने यहाँ आपने इकट्ठे किए हुए हैं, उसको एक बार समीक्षा कीजिए उस नीति को कि इसको कितना बढ़ावा देना है, क्योंकि ये आपको लगता होगा कि आप चालाकी कर रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ये आपको उल्टा पड़ सकता है।